महित्पुर्क शेत्र के ग्राम जवासिया सौलंकी में एक विधवा पीडित महिला को उसके हक और अधिकार के लिए दरदर भटकना पड़ रहा है। मतादें के मामले को लेकर पीडित महिला ने 30 मई को महित्पुर तहसीलदार को जन सुनवाई में आविदन दे कर नियाय की गुहार लगाई थी। लेकिन आविदन देने के 15-20 दिन गुजर जाने के बाद भी पीडित महिला को नियाय नहीं मिल पा रहा है। इसके चलते पीडित महिला को अपना अधिकार और नियाय के लिए दरदर धुक रहे खाना पड़ रही हैं। पीडित महिला का कहना है कि उसके ससुर, उसके ससुराल वाले जगडालू किसम के हैं जो विवाद करने के लिए हमेशा उतारू रहते हैं। यही नहीं, इनकी दबंगई के आगे पटवारियों को भी हार माननी पड़ी। को मजबूर है। जानकारी को मताविक वीडित महिला संतोष भाई यसल में एक बिधवा महिला है जो माकड़ौन तहसील के ग्राम टुकराल अपने मायके में निवास कर रही है। संतोष भाई के पती गुमान सिंकी मृत्यों करीब 20 वर्ष पहले उसके विभाके एक साल बाद ही हो चुकी है। पती के मृत्यों के बाद उसके पती के हकी एक हेक्टेर की कृशी भूमे उसको प्राप्थ हुई थी जहां पर वो कृशी कारकर अपना गुजर्वसर कर रही थी। लेकिन पिछले समय से उसके ससुराल के लोग उसकी भूमे पर जवरन बलपूर्वक कबजा करते हुए उसे उसकी जमीन से बेद अखल करने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही उसके साथ मारपीट करते हुए उसे कृशी कार करने से रूका जा रहा है। ऐसे मैं पीडित महिला संतोश भाई ने स्थाने प्रशासन से नियाय की गोहार लगाई है। साथ ही महिला ने जान माल की सुरक्षा करने की भी मांग की है। मैरे कुछ नी चाहता है, मेरे जार जमीन ने देता हैं। फच्चास गान मेरे मायके में रहती हूँ, उनकाई मेरे कुछ भी माइड़ी दाटकी करकर के पेट बढ़ती हूँ। जेता हुए पंदरा दिन हो गया आवाजन देया, कुछ नहीं हुआ। महितपुर से भौमलाल गोयल की रेपोर्ट